स्याद्वादनय षट् द्रव्य गुण पर्याय और प्रमाण का। जड़ कर्म चेतन बंधकारु कर्म के अवसान का। कह कर स्वरूप यथार्थ जग का जो किया उपकार है, उसके लिए जिन वाणी माँ को वंदना शत बार है। वंदना शत बार है, वंदना शत बार है।
जय श्री ओम नमः सिद्धेभ्यः। नमो अरहन्ताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयरियाणं, नमो उवज्झायाणं, नमो लोये सव्वसाहूणम्। मंगलं भगवान वीरो, मंगलं गौतमो गणी, मंगलं कुन्द कुन्दाद्यो जैन धर्मोस्तु मंगलम्। सर्वमंगलमांगल्यं सर्वकल्याणकारकं प्रधानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनम्। वन्दितु सर्वसिद्धे ध्रुवमचलमणोवमं गदिं पत्ते वोच्छामि समय पाहुड मिनमो सुद केवली भणिनम्। नमः समय साराय स्वानुभूत्या चकासते चित्स्वभावाय भावाय सर्वभावान्तरछिदे। अनन्तधर्मणस्तत्त्वं पश्यन्ति प्रत्यगात्मनः अनेकान्तमयी मूर्तिर्नित्यमेव प्रकाशताम्। आचार्य कुंद कुंद देव विरचित समय सार परमागम, आचार्य अमृत चंद्र कृत इसकी आत्मख्याति टीका। इसके कर्ता कर्म अधिकार पर अपन चर्चा कर रहे हैं। इसका दूसरा प्रकरण इस अधिकार का पिचहत्तरवीं गाथा से प्रारंभ हुआ है, जो।
और आश्रय में भेद जानने पर अपनी आत्मा का आश्रय कर लिया। नो कर्म के परिणाम को जो नहीं करता मात्र जानता है वो ज्ञानी कहा। उन्नीसवीं गाथा से तुलना करते हुए अपन ने ये बात भी की थी कि वहाँ कर्म और नो कर्म में ये मैं हूँ मेरे हैं, ऐसी बुद्धि करने वाला अज्ञानी कहा गया था। जब हम उन्नीसवीं, चूँकि उन्नीसवीं गाथा जीव जीव अधिकार की है, जहाँ एकत्व ममत्व का निराकरण करना था, और अब कर्ता कर्म भोक्ता भोग्य अधिक, इसलिए यहाँ कर्तृत्व के निषेध की बात है। वहाँ अज्ञानी की चर्चा, यहाँ ज्ञानी की चर्चा। यदि दोनों गाथाओं को मिलाते हुए अज्ञानी और ज्ञानी की परिभाषा लक्षण बनाना चाहेंगे तो पूरी तरह से इस तरह से बन सकेगा। कर्म के परिणाम और नो कर्म के ये मैं हूँ, मेरे हैं, इनका कर्ता मैं हूँ, इनका भोक्ता मैं हूँ, ऐसी मान करने वाला, ऐसा जानने वाला अज्ञानी है। और जो ये चार प्रकार की विपरीत बुद्धि कर्म और नो कर्म के परिणाम के प्रति नहीं करता, इनका मात्र ज्ञाता है। पिचहत्तरवीं गाथा की टीका में अमृतचंद्र आचार्य पहले कर्म और नो कर्म के परिणाम को समझाते हुए कहते हैं, कर्म के परिणाम के रूप में उन्होंने मोह, राग, द्वेष, सुख, दुख आदि जो अंतरंग में हमारे परिणाम होते हैं, जिन्हें भाव कर्म कहा गया, जो चिद विकार है, चिदाभास है, परंतु अध्यात्म की दृष्टि से वे चिद विकार, चिदाभास भी पुद्गल कर्म के उदय से होते हैं, पुद्गल के लक्ष्य से होते हैं। पुद्गल दव परिणाम निपन्ना, ऐसा कह करके उन्हें भी पुद्गल कहा है। वे पर है, वो कर्म के परिणाम है। और नो कर्म का जो परिणाम है वो तो स्पष्ट रूप से जड़ कर्म रूप है। नो कर्म शरीर, स्पर्श, रस, गंध, वर्णादि, वो तो स्पष्ट पुद्गल के हैं। ये जो सारे परिणाम पुद्गल के परिणाम हैं, और पुद्गल द्रव्य और पुद्गल के परिणाम में व्याप्य व्यापक भाव है।
व्याप्य व्यापक भाव होने से उनका कर्ता कर्मपना है। तो उसके साथ तो कर्ता कर्मपने की सिद्धि की, पुद्गल का पुद्गल, द्रव्य का पुद्गल परिणामों के साथ। परंतु पुद्गल परिणाम का ज्ञान और पुद्गल द्रव्य तो पुद्गल परिणाम का ज्ञान आत्मा का परिणाम है। आत्मा और पुद्गल में व्याप्य व्यापक संबंध नहीं है तो आत्मा उन पुद्गल परिणामों के साथ व्याप्ता नहीं है। दृष्टांत दिया हुआ था, जहाँ व्याप्ता है वहाँ मिट्टी और घड़े का उदाहरण दिया। घड़े में मिट्टी व्याप्त होती है और जहाँ नहीं व्यापना वहाँ कह दिया घड़े और कुंभकार की भांति, घड़े और कुम्हार की भांति, क्योंकि घड़े में कुम्हार व्यापता नहीं, व्यापक भाव का अभाव है। इस आधार से आत्मा उनको जानने वाला आत्मा का ज्ञान का परिणाम और ये पुद्गल के परिणाम, इनमें व्याप्य व्यापक नहीं है। ज्ञान के साथ इनका जो ज्ञान हो रहा है आत्मा को, वो आत्मा का परिणाम है। तो आत्मा का व्याप्य व्यापक संबंध है, इसलिए ज्ञान क्रिया का कर्ता बनता है और ज्ञान क्रिया को अपना कर्म बनाता है, इसलिए इनको जानता है, जानने रूप से परिणमित होता है। अंत में सावधान किया था, पुद्गल परिणाम का ज्ञान वो पुद्गल परिणामों के निमित्त से हो रहा है, ज्ञेय रूप निमित्त है। तो चूँकि वे ज्ञेय रूप निमित्त बन रहे हैं, इसलिए वे ही आत्मा के ज्ञाता के व्याप्य हो गए हो, इसलिए कर्म बन गए हो, ऐसा मत समझ लेना। आत्मा इनको जानने रूप परिणाम रहा है तो ज्ञान है वही ज्ञाता का व्याप्य है, इनके साथ ज्ञेय ज्ञायक संबंध का मात्र व्यवहार है। ये इस तरह से पिछली गाथा में ये चर्चा की थी और व्याप्य व्यापक भाव को आधार बना करके कर्ता कर्मपने की बात कही गई थी। अब इसी गाथा का उपसंहार करते हुए ये उनचासवां कलश आ रहा है। इस उनचासवें ये बिल्कुल इसी विषय को लेकर के हैं। इस कलश का मैं पाठ कर रहा हूं, आप सभी ध्यान से सुनेंगे। व्याप्य व्यापकता तदात्मनि भवे नैवा तदात्मन्यपि। व्याप्य व्यापक भाव संभव मृते का कर्तृकर्म स्थिति। इत्युद्दाम विवेक घस्मर महो भारेण बंधनस्तमो। ज्ञानी भूय तदा स एष लसिता कर्तृत्व शून्यः पुमान्।
ये वस्तु स्थिति जो जानते हैं, कौन सी वस्तु स्थिति? कि कर्ता कर्म संबंध कहाँ हो सकता है और कहाँ नहीं हो सकता है। इस बात को जो अच्छी अच्छी तरह से जानते हैं, वे व्याप्य व्यापक भाव के आधार से कर्ता कर्मपना समझते हुए उस भेद विज्ञान, उस विवेक के आधार से उस अज्ञान को नाश करते हुए ज्ञानी होकर के शोभायमान होते हैं। अंतिम पंक्ति है, ज्ञानी भूय तदा एष लसिता कर्तृत्व शून्य पुमान। इसमें फिर म छूट गया पुमान में। ज्ञानी तदा, जब ये भेद विवेक कर लेते हैं, तब वे ज्ञानी होकर के शोभायमान होते हैं और कर्तृत्व से शून्य होते हैं। कहाँ होता है कर्ता कर्मपना? दूसरी पंक्ति, व्याप्य व्यापक भाव संभवम ऋते का कर्तृकर्म स्थिति। व्याप्य व्यापक भाव संभव हुए बिना कहाँ कर्ता कर्म की स्थिति है? कर्ता कर्मपना कैसे बन सकता है? कर्ता कर्म बनने के लिए व्याप्य व्यापक होना ज़रूरी है। व्याप्य व्यापक की परिभाषा संक्षेप में कल अपन ने देखी थी और आपको याद भी दिला दिया था। वो व्याप्य व्यापक पना आप पहली पंक्ति फिर से देख लेते, इसके साथ और चर्चा करते अपन। व्याप्य व्यापक भाव के बिना व्याप्य व्यापक भाव संभवम, व्याप्य व्यापक भाव यदि संभव नहीं है, संभवम ऋते, संभव हुए बिना, व्याप्य व्यापक भाव के संभव हुए बिना का कर्तृकर्म स्थिति, कैसे कर्ता कर्म की सिद्धि हो सकती है? कर्ता कर्म की व्यवस्था वहाँ बन ही नहीं सकती है। व्याप्य व्यापकता कहाँ होती है? पहली पंक्ति, व्याप्य व्यापकता तदात्मनि भवेत न एव अतदात्मनि अपि। व्याप्य व्यापकता तादात्म्य, जिनका परस्पर तादात्म्य संबंध है, उनमें ही व्याप्य व्यापकता बन सकती है। अब अब तादात्म्य जिनमें होगा, वो तादात्म्य लक्षण, तादात्म्य संबंध लक्षण, तादात्म्य लक्षण वाला संबंध कैसा होता है, ये जीव जीव अधिकार में अपन ने पढ़ा था। अमृतचंद्र आचार्य वहाँ स्पष्ट कहते हैं, दो अलग अलग शब्दों में कहते हैं। पहली बात ये कहते हैं, जो अवस्था जिसकी व्याप्ति के बिना नहीं होता और व्याप्ति शून्य नहीं होता, माने उसकी व्याप्ति सहित ही होता है। जो जो अवस्थाएँ उसकी व्याप्ति पूर्वक होती है और व्याप्ति शून्य कभी नहीं होती तो जिसकी व्याप्ति होगी, व्याप्ति होती ही है, माने उसकी सारी अवस्थाओं में उसके व्याप्त होकर के ही होती है। कोई भी अवस्था उसकी व्याप्ति से रहित नहीं होती, ऐसा जो भाव होगा वो उसका व्याप्य होगा और जिसमें व्याप रहा है वो व्यापक होगा। और दूसरा कहा था आविर्भाव तिरोभाव, जिसके साथ आविर्भाव तिरोभाव होते हुए, माने आविर्भाव हो तो भी वह तिरोभाव हो तो भी वह उसके पूर्वक ही होवे। और इस आधार से ज्ञान और आत्मा का तादात्म्य सिद्ध संबंध कहा था। ज्ञान आत्मा का स्वरूप है, आत्मा का लक्षण है, और ज्ञान जैसे जो अनंत गुण है उनके साथ ऐसे ही अब वो ज्ञान हर अवस्था में व्याप रहा है। तो अवस्था व्याप्य और ज्ञान लक्षण वाला वह आत्मद्रव्य व्यापक। तो कल यहाँ इसके आधार से अपन ने कहा था, इसके इसी कलश के भावार्थ में जयचंद जी छाबड़ा ने लिखा है, जो सर्व अवस्थाओं में व्यापे वह व्यापक। नर नारकादि जितनी अवस्थाएँ होती है उन सब में एक जीव, एक ही जीव की जो सारी अवस्थाएँ हो रही हैं वो जीव उनमें व्यापता है, इसलिए व्यापक है। और चार गतियाँ अवस्थाएँ हैं, इसलिए वो उसकी व्याप्य है। तो एक ही द्रव्य में ये व्याप्य व्यापकपना बनेगा, क्योंकि प्रत्येक द्रव्य अपनी पर्याय में ही व्याप सकेगा, दूसरे में नहीं व्याप सकता। जिनमें तादात्म्य संबंध होगा उनमें ही व्याप्य व्यापकता बनेगी। और निषेध के लिए न एव तदात्मनि अपि, जिनमें तादात्म्य संबंध नहीं है उनमें भी व्याप्य व्यापकता हो जाए कि ऐसा संभव नहीं है। न एव अतदात्मनि, जिनमें तादात्म्य परस्पर नहीं है उनमें न एव। तो जीव जीव की पर्याय में व्यापेगा ना, और पुद्गल पुद्गल की पर्याय में व्यापेगा ना, बराबर है ना। तो मैं जीव हूँ, आप भी जीव हैं, तो मैं जीव द्रव्य और आपकी जीव पर्याय। जैसे मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, आप समझने का प्रयास कर रहे हैं, आपको समझ करके जो आपकी ज्ञान पर्याय हो रही है, आपको जो ज्ञान हुआ उसका कर्ता मैं बन सकता हूं कि नहीं? कि मैंने समझाया, मेरे समझाने से आपको ज्ञान हुआ, तो मैं कर्ता, और आपको जो ज्ञान हुआ वो कर्म। जीव जीव ही तो है। तो इनमें ए, ए, एक द्रव्य में व्याप्य व्यापकता बनती है, ऐसा तो बन जाएगा ना। पुद्गल में भी मैं हाथ से कोई कार्य करता हूँ, पुस्तक उठाता हूँ तो पुस्तक उठाने की क्रिया का कर्ता इस हाथ ने पुस्तक उठाया तो ये हाथ पुद्गल और ये पुस्तक भी पुद्गल तो इनके बीच में भी व्याप्य व्यापक है कि नहीं है? अब यहाँ कल दूसरा वाक्य हमने कहा था, जो सर्व अवस्थाओं में व्यापता है वह व्यापक और एक एक अवस्था वह व्याप्य। इसके बाद दूसरा वाक्य कहा था, इस तरह से द्रव्य व्यापक है और उसकी पर्याय व्याप्य है। तो एक एक द्रव्य लेना है, जीव कहा तो एक जीव द्रव्य लेना है और वह जीव द्रव्य अपनी ही अवस्थाओं में व्यापेगा, दूसरे जीव के लिए नहीं। पुद्गल भी अपनी ही पर्यायों में व्यापेगा, दूसरे पुद्गल के लिए नहीं है। दूध शक्कर के कारण से मीठा हुआ, शक्कर ने दूध को मीठा किया, बिल्कुल नहीं। नहीं नहीं, वो तो दूध भी पुद्गल है, शक्कर भी पुद्गल है, तो करें और दूध में व्याप गया, शक्कर पूरी तरह से नहीं व्यापा है। दूध की अपनी स्निग्धता, चिकनाई, ये लक्षण है उसका, वो स्निग्धता वाला ही दूध रहा और मिठास शक्कर की शक्कर में है, दूध में गई नहीं है। इसलिए शक्कर ने दूध को मीठा नहीं किया, शक्कर ही स्वयं मीठे रूप से परिणमी, तो शक्कर मीठे वाली अवस्था का कर्ता और स्निग्धता जो दूध की है उसकी कर्ता वो दूध है। इसलिए भले ही जाति अपेक्षा द्रव्य होंगे, लेकिन व्यक्ति अपेक्षा, एक यूनिटी, जो यूनिट अपनी एक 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 जीव अपनी ही पर्यायों का कर्ता होगा, दूसरी पर्याय दूसरे की जीव की भी पर्याय का कर्ता नहीं होगा, व्याप नहीं सकता है। दूसरी पंक्ति पढ़ ली थी अपन ने, व्याप्य व्यापक भाव संभव मृते का कर्तृ कर्म स्थिति। ऐसे व्याप्य व्यापक भाव के बिना कैसे कर्ता कर्म की स्थिति बन सकती है? व्यापना ज़रूरी है, उसके बिना कर्ता नहीं होगा। लेकिन लोक में अनेक कार्यों के कर्ता हम बनते हैं। मोटे तौर पर यदि हम लौकिक दृष्टि से ही बचपन में भी बच्चों को पढ़ाते समय हम कहते भी हैं, घड़ा कौन बनाता है, कपड़ा कौन बनाता है, जूता कौन बनाता है, तो हम क्या कहते हैं और बच्चों को सिखाते भी हैं, कपड़ा जुलाहा बनाता है, कोरी जुलाहा जो भी नाम देते हो, घड़ा बनाने वाला कुम्हार कहलाता है।
और जूते चप्पल बनाने वाला चमार कहलाता है। तो इनका कर्ता वो है कि नहीं है? कुम्हार और ये सभी हमने बचपन से ही पढ़ा, हम देखते हैं कुम्हार को घड़े बनाते हुए देखते कितनी मेहनत करता है। और ये सब, अच्छा रोटी कौन बनाती है? तो हमारे यहाँ मम्मी रोटी बनाती है ना। अब क्या नहीं नहीं मम्मी रोटी नहीं बनाती, तो कौन बनाता है फिर? पिता कमा के लाते हैं तो रोटी तो मम्मी बनाती है, इतना तो उसको श्रेय दे दो। अब कहते हैं हम बचपन से देखते आए सारी बातें, अब कहते हैं कि रोटी मम्मी नहीं बनाती, ऐसा कैसे? घड़ा कुम्हार नहीं बनाता। अब कहते हैं मम्मी रोटी नहीं बनाती, मम्मी तुम रोटी नहीं बनाती हो। अच्छा, रोटी बनाने की क्रिया की कर्ता तुम नहीं हो, अच्छा ठीक है मैं नहीं करती हूँ, देखते हैं रोटी कैसे बनती है। अब मम्मी ने नहीं बनाई तो रोटी बनेगी। लौकिक में, व्यवहार में निमित्त नैमित्तिक संबंध की अपेक्षा से मम्मी रोटी बनाती है, ये सब सही है। ये व्यवस्थाएँ तो यथावत लोक की जैसी चलती है वैसी ही चलेंगी। प्रत्यक्ष, इसको साम व्यावहारिक प्रत्यक्ष कहा, लोक व्यवहार तो ऐसे ही चलने वाला है। लेकिन हम वस्तु स्वरूप को समझना चाहते हैं, वो वस्तु स्वरूप, तो वस्तु स्वरूप ऐसा उल्टा क्यों है? जब माँ इतनी मेहनत करती है, कुमार घड़े बनाने के लिए इतना मेहनत करता है, फिर उसे क्यों नहीं कहा जाता है? इसके, इसके संदर्भ में एक दृष्टांत ख्याल में आ रहा है। बड़ा बनना है ना, बड़ा किसी को कैसे बड़ा बनता है, वो बड़ा कैसे बना जाता है, वो बड़ा बनने के संदर्भ में वो बात कही गई, उस संदर्भ को अपन यहाँ लेंगे। बड़ा ऐसे ही नहीं बना जाता है, बड़ा बनने के लिए बड़ा कष्ट सहना पड़ता है, बड़ी मेहनत लगती है, तब जाकर के बड़ा बना जाता है। कैसे कि जैसे बड़ा बनता है वैसे बड़ा। आलू बड़े तो खाते नहीं है अपन, आलू ही नहीं खाते तो आलू का बड़ा खाने का प्रश्न ही नहीं है। लेकिन उसके अलावा भी तो बड़े बनते हैं, मूंग की दाल के बड़े बनते हैं या उड़द की दाल के बड़े बनते हैं। अच्छा, यहाँ भी हम दही बड़े भी नहीं खाते हैं, तो चटनी बड़ा, ये जो बड़ा बना जाता है ना, इसके संदर्भ में कहा, और जिस किसी भी दाल के बनते हो, बनने की प्रक्रिया कैसी है? पहले समझ लो उड़द की दाल से यदि बनते हैं तो उड़द की दाल, पहले उड़द को दलना पड़ेगा, उसकी दाल निकलेगी, उस दाल को पानी में गलाएँगे, अच्छी तरह से गलने के बाद में फिर उसे आज के जमाने में तो मिक्सी में चला लेते हैं, सभी आराम तलब हो गए हैं। लेकिन पहले माताएँ बहनें कैसा करती थी, उसको सिलबट्टे पर रख करके पूरा पीसती थी, बारीक करती थी। अब वह दाल पिस गई, बारीक हुई। बारीक होने के बाद में घोल करके रखा उसे और फिर जा करके गरम तेल में तला, तब जा करके बड़ा बना। तो इतना संघर्ष करना पड़ता है, झेलना पड़ता है, तब वह बड़ा बनता है। ऐसा ही लोक व्यवहार में भी ये कहते हैं, भाई इसी तरह से आसानी से बड़ा नहीं बना जाता। मिट्टी से घड़ा बनने के लिए भी आप देखो, मिट्टी कैसे घड़ा बनती है। वो वहाँ से निकाल करके लाया, उसे जब गूंथता है ना तो कूद कूद करके पैरों पैरों से कुचल कुचल करके गूंथ, माने ये सब प्रक्रिया उसकी हुई। फिर पिंड बना करके चक्र पर रखा, चलाया, और साथ में गुरु और कुम्हार के लिए कहते हैं ना, वो जैसे कुम्हार घड़े पर चोट दे करके उसकी खोट निकालता है, ऐसे गुरु भी शिष्य को चोट दे दे करके खोट निकालता है ना, तो उसने चोट भी खाई घड़े ने। ये सब गाने के बाद में धूप में सुखाया, फिर आग में तपाया, जब जाकर के घड़ा बना है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? अभी हम बात कर रहे थे कि मम्मी रोटी बनाती हैं, मम्मी से कहे तुम रोटी नहीं बनाती हो। हमारा कर्ता बनने का फार्मूला है जो व्याप्त हो। अब इनमें योगदान की बात करें, लगता है ना अरे मम्मी का इतना बड़ा योगदान है और मम्मी को रोटी बनाने की क्रिया का कर्ता भी नहीं मानना चाहते हो। आप योगदान देखो ना, हम कह रहे हैं रोटी की कर्ता आटा है और दुनिया कहती है रोटी की कर्ता माँ है। अब कह रहे भैया योगदान बड़ा किसका? तो हमें लगता माँ माँ कितनी मेहनत कर रही है, देखो हमें माँ की मेहनत दिखती है लेकिन आटे की मेहनत नहीं दिखती ना। आटे से रोटी बनी, आटा पहले जो गेहूँ के रूप में था, पहले चक्की में पिसा, पिसने के बाद में पानी में गला, और पानी में गलने के बाद में अब गूंथा भी गया ना, तो अच्छी तरह से गुत्थम गुत्था किया है ना, और उसके बाद में चकला बेलन के बीच में आकर के बिला, और उसके बाद में तवे पे जाकर के गरम गरम सिका, और तब जाकर के रोटी बनी। ये सारा सहा किसने?
ये सारी अवस्थाएँ सब आटे में नहीं हुई ना तो किसका बड़ा योगदान? मम्मी ने क्या किया? ये सब बाहर से करती रही, मम्मी तो बाहर रही। ना चक्की में पिसी, ना पानी में गुथी, ना चकला बेलन में हाँ, बेली गई, न तवे पे सिकी, क्या हुआ? अब ये इन सारी अवस्थाओं में व्याप रहा है। पूरी तरह से अपना परिवर्तन किया है उसने तो उसका व्याप्य व्यापकपना कितना है? इसलिए वह द्रव्य ही उस रूप से आगे इन सबके बाद में कर्ता कर्म क्रिया का लक्षण अमृतचंद्र आचार्य निकालने वाले हैं ये सब प्रकरण के बाद में। तो वहाँ वे लक्षण के रूप में कहने वाले, हम कर्ता किसे कहे? यह परिणमति स कर्ता, जो स्वयं उस रूप परिणमे वो करता है। तो रोटी रूप से कौन परिणमा, घड़े रूप से कौन परिणमा, कपड़े रूप से कौन परिणमा है, वो करता है। रोटी रूप से माँ परिणमी क्या? नहीं परिणमी तो माँ करता नहीं है। घड़े रूप से कुम्हार परिणमा क्या कि नहीं परिणमा, तो वो करता नहीं है। उस रूप से परिणमना, तो उस रूप से परिणमते नहीं है तो वे करता नहीं है। यदि ऐसा नहीं है तो फिर दुनिया तो यही कहती है। अच्छा चलिए, अपन उस कार्य के होने में परसेंटेज बांटे, परसेंटेज तो किसको कितना परसेंट देना चाहिए? रोटी बनी, आटा है और माँ है, घड़ा बना, कुम्हार है और मिट्टी है, किसको कितने परसेंट देना चाहिए? हमें लगता है कि भैया बराबरी से तो होना चाहिए, बराबरी से होना चाहिए तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट नक्की करते हैं। पचास परसेंट आटे का काम, पचास परसेंट माँ का काम। अब ये कह दिया भैया तुम्हारा पचास परसेंट है और पचास परसेंट माँ से कहा, पचास परसेंट तुम्हारा, पचास परसेंट आटे का काम है। अब माँ कहे अच्छा मेरा पचास परसेंट काम है ना, मैं पचास परसेंट मैंने आधी, तो मैं आधा ही काम करूँगी। अब उसने यदि आधा अधूरा कर दिया तो आटा भी कहे हर मेरा पचास आधा, अब वो भी आधा ही काम करे तो आधा ही पिसे, आधा ही गुथे, आधा ही सिके, तो बनेगी रोटी। कुम्हार भी कहे मेरा तो आधा ही काम है ना, तो आधा अधूरा करेगा तो तो, तो काम नहीं बनेगा, तो फिर कैसे काम चलेगा?
भैया फिफ्टी फिफ्टी नहीं है, हंड्रेड हंड्रेड है, हंड्रेड परसेंट दोनों का हंड्रेड। नहीं, काम तो एक ही हुआ, हंड्रेड ही तो होता है, दो हंड्रेड थोड़ी होते, टू हंड्रेड थोड़ी हो जाएँगे कि हंड्रेड ही है। परंतु एक कार्य के दो विवक्षाओं से कथन किया जाता है, एक उपादान कर्ता कहलाता है और एक निमित्त होता है। उपादान जो द्रव्य स्वयं उस कार्य रूप से परिणमे वो उपादान, तो घड़े रूप से, रोटी रूप से, वह मिट्टी, जितनी मिट्टी से हम घड़ा बना रहे हैं वो सेंट परसेंट घड़े रूप परिणमा है। जितने आटे से हम रोटी बना रहे हैं, एक लोई ली है तो पूरी लोई सेंट परसेंट रोटी रूप से परिणमी है, और इस कारण से उपादान की अपेक्षा वह शत प्रतिशत करता है, शत प्रतिशत। और निमित्त की अपेक्षा माँ कुमार जो जिस कार्य के होते हैं वो उसके निमित्त है, तो निमित्त की अपेक्षा शत प्रतिशत निश्चय करता शत प्रतिशत, व्यवहार करता शत प्रतिशत। तो ये निमित्त की दृष्टि से व्यवहार से सारा कथन होता है, तो व्यवहार की अपेक्षा पूरा है, तो पूरा योगदान देना है, उसमें कोई बात नहीं है। परंतु अभी वह कर्तृत्व के अभिमान में मैं करता, तो पर के कर्तृत्व का अहंकार, पर से जुड़ना, ये अज्ञान, ये मोह, ये मिथ्यात्व खड़ा होता है, तब वस्तु स्वरूप के लिए कहना पड़ता है कि नहीं, कर्ता कर्म वास्तव में तो जहां व्याप्य व्यापकपना होता है वही कर्ता कर्म हो सकता है। व्याप्य व्यापकता तदात्मनि, तादात्म्य माने उसी द्रव्य, एक ही द्रव्य और उसकी पर्याय में ही हो सकता है। इसलिए प्रत्येक द्रव्य अपनी अपनी पर्याय का ही कर्ता हो सकता है, अपनी पर्याय का कर्ता वह द्रव्य ही हो सकता है, कोई दूसरा नहीं बन सकता है। इसलिए जीव कर्म और नो कर्म के परिणामों का कर्ता बिल्कुल नहीं है। ये जो अच्छी तरह से जिसने समझ लिया, इति उद्दाम विवेक, उद्दाम प्रबल शब्द हिंदी में दिया, प्रबल विवेक, अच्छी तरह से जान लिया कौन किसका करता है। घस्मर महाभारेन, सबको ग्रसीभूत करने के स्वभाव वाले ज्ञान प्रकाश के भार से, माने अच्छी तरह से जान लिया, इस ज्ञान के आधार से भिंदन स्तमो, ये जो कर्तृत्व के अहंकार का अज्ञान का अंधकार था उसे भेदता हुआ ज्ञानी भूय तदा, जब इतना निर्णय कर लेता है तब वह ज्ञानी होता है। और तदा ईश लसितः, तब शोभायमान होता है कर्तृत्व शून्य पुमान, तब ये पुरुष कर्तापने से रहित होकर के ज्ञाता रूप से, अपने स्वभाव रूप से परिणमते हुए पुरुष माने वास्तविक आत्मा, वो शुद्ध आत्मा कर्तृत्व शून्य ज्ञानी होकर के शोभित होता है, शोभायमान होता है। तो ये बहुत बड़े तथ्य के लिए, निर्णय के लिए, विचार के लिए हमारे अंदर अच्छी तरह से पर के कर्तृत्व का अहंकार जो बैठा हुआ होगा, व्यवहार में कहने में कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन वस्तु स्थिति का ज्ञान कराने के लिए ये व्याप्य व्यापक भाव का बड़ा सिद्धांत यहाँ पर दिया गया है। एक बार कलश और इसके पद्यानुवाद का पाठ हम सुनील जी से सुनते हैं। सुनील जी को अनम्यूट कर लीजिए। है अनम्यूट है? अनम्यूट नहीं है ना? हाँ। अभी भी नहीं हुए।
व्याप्य व्यापकता तदात्मनि भवेत् नैवा तदात्मन्यपि। व्याप्य व्यापक भाव संभव मृते
नहीं, हमें नहीं आ रही कि किसी को नहीं आ रही?
का कर्तृकर्म स्थितिः इत्युद्दाम विवेकघस्मरमहो।
यहाँ आवाज बाहर आ जाएगी यदि तुम चालू करो।
भारेण भिन्दंस्तमो।
अभी सुनील जी आवाज नहीं आई अभी।
आवाज नहीं आ रही? अनम्यूट ही है। अभी आ रही है आवाज? व्याप्य व्यापकता तदात्मनि भवेत् नैवा तदात्मन्यपि। व्याप्य व्यापक भाव संभव मृते का कर्तृकर्म स्थितिः इत्युद्दाम विवेकघस्मरमहो भारेण भिन्दंस्तमो। ज्ञानी भूय तदा स एष लसितः कर्तृत्वशून्यः पुमान्। तत्स्वरूप भाव में ही व्याप्य व्यापक बने बने न कदापि वह तत्स्वरूप भाव में। कर्ता कर्म भाव का बनना असंभव है। व्याप्य व्यापक भाव संबंध के अभाव में। इस भांति प्रबल विवेक दिन कर से ही भेद अंधकार लीन निज ज्ञान भाव में। कर्तृत्व भार से शून्य शोभायमान पूर्ण निर्भार मगन आनंद स्वभाव में। पूर्ण निर्भार मगन आनंद स्वभाव में।
पद्यानुवाद में वह कर्तृत्व संबंधी अज्ञान के दूर करने की बात तो ली, अज्ञान रूपी अंधकार को भेदता हुआ ज्ञानी हुआ, साथ ही कर्तृत्व को भार कहा। और जो कर्ता पने का भार हमारे माथे पर कितना होता है, छोटा भी कार्य करने का विकल्प चित्त में आते ही तत्संबंधी कितने विकल्प चलने लगते हैं और कितना भार हमारे माथे पर होता है। जब तक वह कार्य पूरा नहीं होता तब तक हम निर्विकल्प नहीं होते, निराकुल नहीं होते तत्संबंधी। ये कितना भार। और पूर्ण निर्भार, और जिसने अकर्ता स्वभाव समझ लिया वह पूर्ण निर्भार, चित्त में, विकल्प में, निर्णय में निर्भर होता है। बाहर से लौकिक दृष्टि से जो कार्य होने हैं वो अपने यथावत चलते रहते हैं। अभी समय अपने पास में है, हम आगे की गाथाएँ प्रारंभ करते हैं। हम्म, कितना समय हुआ है? नौ है ना अभी? हाँ, तो पंद्रह मिनट का समय अपने पास है। आगे की गाथाएँ अपन प्रारंभ करते हैं, क्योंकि तीन गाथाएँ एक साथ लेनी है अपने को। वैसे चौथी गाथा भी इसी से मिलती जुलती है, लेकिन उसे थोड़ा अपन गौर करेंगे। टीका भी इनकी एक सी है, तो कल तीनों गाथाओं की टीका भी एक साथ हो सकती है। ज्ञायक भाव प्रबोधिनी टीका में आदरणीय डॉक्टर हुकुमचंद जी बारिल साहब ने चारों गाथाओं को एक साथ लिया और टीका भी एक साथ दी है, जिसमें से तीन गाथाएँ हम अभी एक साथ लेते हैं।
तीन गाथाओं की उत्थानिका जो अलग अलग दी है, उसे भी एक साथ लेने का प्रयास किया है। जिसने यथावत वस्तु स्वरूप जान लिया है, उसका पुद्गल के साथ कर्ता कर्मपना होता ही नहीं है। तो ये कर्म के परिणाम, नो कर्म के परिणाम को जानने वाला है तो हमें ऐसा लगता है कि ये जानकार है। कोई लौकिक दृष्टि से भी कोई कार्य करने की ज़िम्मेदारी दी जाती है तो किसी जानकार को दी जाती है। और छह द्रव्यों में जानकार जीव है, पुद्गल तो बेचारा कुछ जानता नहीं है। तो नहीं जानता है, ऐसे पुद्गल के लिए कर्तापना तो नहीं हो सकता और अपना कार्य भी नहीं कर सकेगा। जीव जानता है, इसलिए जानने वाला जीव का ज़रूर पुद्गल के साथ कर्ता कर्म भाव होगा। ऐसा कदाचित हमारे चित्त में प्रश्न खड़ा हो सकता है या विकल्प आ सकता है, उसके निराकरण के लिए इन गाथाओं में स्पष्टीकरण करने जा रहे हैं। ये तीनों गाथाओं की मिली जुली उत्थानिका आपके सामने है, उस उत्थानिका से बात करते हैं। पुद्गल कर्म पुद्गल कर्म फलम एवं, एव की जगह एवं कर लेना, एवं स्वपरिणामम जानतो जीवस्य सह पुद्गलेन कर्तृकर्म भावा किम भवति किम न भवति इति चेत। जानतो जीवस्य, जानने वाला ऐसा जो जीव है वो जानता है, तो ऐसे जानने वाले जीव का पुद्गल के साथ, पुद्गलेन सा, पुद्गल के साथ कर्तृकर्म भावा किम भवति किम न भवति, कर्तृकर्म भाव होता कि नहीं होता है, माने जीव पुद्गल कर्मों का कर्ता होता है कि नहीं होता, पुद्गल कर्म जीव के पुद्गल कर्म बनते हैं कि नहीं बनते हैं, कौन सा जीव, तीन स्थितियाँ, तीन गाथाएँ हैं, उन तीन गाथाओं में पुद्गल कर्म को जानने वाला जीव, पुद्गल कर्म फल को जानने वाला जीव और स्वपरिणामम, अपने परिणामों को जानने वाला जीव। इसमें क्रम में पहली गाथा पुद्गल कर्म को जानने से संबंधित है, दूसरी गाथा स्वपरिणाम को जानने से संबंधित है और तीसरी पुद्गल कर्म के फल को जानने से संबंधित है। ऐसा जो जीव, ऐसे जीव का पुद्गल के साथ कर्ता कर्म भाव होता कि नहीं होता है, ये ये बात करते हैं। अभी अपन तीन गाथाओं का पाठ कर लेते हैं, कर्म, कर्म फल और स्वपरिणाम, इनको थोड़ा ध्यान में रखते हुए लेंगे। और कार्य कौन कौन से होते, क्या कार्य कर सकता है, तो तीन प्रकार के कार्यों की बात है। अभी अपन तीन गाथाएँ मुख्यता से लेंगे, एक गाथा को गौण करेंगे।
न विपरिणम दिन गिन्नदि उपजदिण पर दौपजाए राणी जानंतो विहु पोगल कम्मम अणेय विहम। न विपरिणम दिन गिन्नदि उपजदिण पर दौपजाए राणी जानंतो विहु सग परिणामम अणेय विहम। न विपरिणम दिन गिन्नदि उपजदिण पर दौपजाए राणी जानंतो विहु पोगल कम्म फलमनंतम। एक गाथा का अर्थ थोड़ा विस्तार से, स्पष्टता से कर लेते हैं, उसके बाद तीन गाथाएँ सरल हो जाएँगी। नानी जानंतो विहु, दूसरी पंक्ति, ज्ञानी जानता हुआ भी, नानी जानंतो विहु, ज्ञानी जानता हुआ भी, किनको जानता हुआ? पोगल कम्मम अनेय विहम। अनेय विहम, अनेक विधम, अनेक प्रकार के पुद्गल कर्मों को जानता हुआ। अब यहाँ अनेक प्रकार के पुद्गल कर्म कहा तो दो विवक्षा लेना। एक विवक्षा लेनी है जो पुद्गल कर्म पहले आठ प्रकार का होता है और आठ प्रकार की मूल प्रकृति के बाद उत्तर प्रकृति के रूप में 148 होती है और 148 में भी अलग बहुत सारे भेद हो जाते हैं, असंख्यात प्रकार हो जाते हैं और एक एक कर्म को अलग अलग माना जाए तो अनंत भी हो सकते हैं। तो अनेक प्रकार का पुद्गल कर्म। दूसरा, जितने जितने पुद्गल के कार्य हैं वो सब पुद्गल कर्म, पौद्गलिक कार्य, दुकान चलाना, मकान बनाना, खाना बनाना, ये जितने पौद्गलिक जितने जड़ कर्म है वो वो सारे वो कार्य पौद्गलिक कार्य है, उन सबको अनेक प्रकार के पुद्गल कर्म, उन सबको जानता हुआ भी ज्ञानी जानता है, जानने रूप से परिणमता है, बात तो पीछे आ गई, लेकिन जानते हुए भी परद्रव्य पज्जाए, पहली पंक्ति के अंतिम शब्द परद्रव्य पज्जाए, परद्रव्य की पर्याय के रूप में, परद्रव्य के जो कार्य है उनके रूप में नवी परिणमदी, न गिन्नदी, न उपजदी। वैसे क्रम ये होना चाहिए, पहले उत्पन्न होना, फिर परिणमना, फिर ग्रहण करना। लेकिन गाथानुरोध से वो पहले परिणमदी गिन्नदी उपजदी का कोई दूसरे के पर्याय के रूप में न उत्पन्न होता है, न उस रूप से परिणमता है, न किसी को ग्रहण करता है परद्रव्य की पर्याय को। तो जानते हुए पुद्गल अनेक प्रकार के पुद्गल कर्मों को जानते हुए भी उनकी पर्याय के रूप में न परद्रव्य की पर्याय, स्वयं के अलावा जानने रूप परिणम रहा है और परद्रव्य की जितनी भी पर्याय होंगी उस रूप से न उत्पन्न होगा, न परिणमेगा, न ग्रहण करेगा। उत्पन्न होना, परिणमना, ग्रहण करना, इसके आधार से अमृतचंद्र आचार्य ने तीन प्रकार के कर्मों की बात की है। प्राप्य, विकार और निर्वर्त। वो उसकी बात अपन टीका के आधार से करेंगे, या अपन उत्पन्न होना, परिणमना और ग्रहण करने की बात करें, पर द्रव्य की पर्याय के रूप में नहीं होता है। पुद्गल कर्मों को तो जानता है, लेकिन हो सकता है भैया वो अपने परिणाम को नहीं जानता हो, इसलिए पुद्गल के करने के लिए जा रहा होगा। तो अगली गाथा में कहते नहीं, ज्ञानी अपने परिणामों को भी जानता है। अब सीधा इतना ही परिवर्तन है, पूरी गाथा एक सी है। पोगल कम्म मनैय विहम की जगह सग परिणाम मनैय विहम, ज्ञानी सग परिणाम मनैय विहम, अपने अनेक प्रकार के परिणामों को जानता हुआ। अपने भी परिणाम अनेक प्रकार के कौन से, तो अच्छे बुरे, सम्यक मिथ्या, जो जो परिणाम हो रहा है सब जानता है, लेकिन ये भी जानता है कि ये परिणाम मिथ्या है, ये परिणाम सम्यक है, इसलिए इन परिणामों को मिथ्या पुद्गल कर्म वाले होने से पर के ही कहलाएँगे, इसलिए निज रूप परिणाम ही निज के हैं, इस स्व के परिणामों को। तो अनेक प्रकार के अपने परिणामों को जानता हुआ भी ज्ञानी परद्रव्य की पर्याय में न उत्पन्न होता है, न उस रूप से परिणामता है, न ग्रहण करता है। अपने परिणाम को जानता है, कर्म को भी जानता है, लेकिन फल नहीं जानता होगा, इसलिए शायद कर्ता बनता होगा कि नहीं। ज्ञानी जानंतो भी पोगल कम्म फल अनंतम, अठहत्तरवीं गाथा। पुद्गल कर्म के जो अनंत फल है उसको जानता हुआ। अनंत फल कैसे? अरे सबसे पहले तो कषायों में सबसे पहली चौकड़ी अनंतानुबंधी है, वही अनंत फल देती है। और काल अपेक्षा देखा जाए तो अनादि से लेकर के कितना काल व्यतीत हो गया, इतना काल संसार में परिभ्रमण कर रही है, फल हमको मिल ही रहा है। मोह महामद पियो अनादि, ये मोह रूपी फल हमको मिल रहा है, आकुलता दुख मिल रहा है, ये सारे कितने प्रकार के फल तो अनंत काल से मिल रहे हैं और अनंत प्रकार के फल मिल रहे हैं। कर्म अनंत प्रकार के, उनके फल भी अनंत प्रकार के। वो जो अनेक प्रकार के कर्मों के फल है उनको जानता हुआ भी ज्ञानी परद्रव्य की पर्याय में न उस रूप से उत्पन्न होता है, न उन्हें ग्रहण करता है, न उस रूप से परिणमित होता है।
अभी ज्ञानी शब्द से सम्यक दृष्टि ज्ञानी यदि मात्र लेते हैं हम, फिर ज्ञानी तो नहीं करता है। तो इसका मतलब है तो फिर अज्ञानी करता है। अज्ञानी चूँकि उनको जानता नहीं है, परद्रव्य की पर्यायों को कर्मों को, कर्म के फल को, अपने परिणामों को तो वो कदाचित करता होगा। इसलिए ज्ञानी शब्द का तात्पर्य अनेक प्रकार से अनेक अर्थों में होता है। ज्ञानी सम्यक दृष्टि ज्ञानी को भी कहते हैं, केवली भगवान को ज्ञानी कहते हैं, और अल्प छद्मस्थ उसे भी अज्ञानी कहते हैं। तो यहाँ न केवल ज्ञानी तात्पर्य है, और सम्यक ज्ञानी तो चूँकि ज्ञानी का प्रकरण चल रहा है इसलिए कह सकते हैं, लेकिन दूसरा जिसमें ज्ञान पाया जाए वो जीव द्रव्य, वो ज्ञानी। तो जीव द्रव्य ही, सभी जीव द्रव्य, जीव मात्र अनेक पुद्गल कर्मों को जानेंगे, जानने रूप से परिणमेंगे, अपने परिणामों को जानेंगे स्वपर प्रकाशक होने से, पुद्गल कर्म के फल को जानेंगे, लेकिन परद्रव्य के पर्याय के रूप में न उत्पन्न हो सकते हैं, न परिणम सकते हैं, न उन्हें ग्रहण कर सकते हैं। ये ये किसी जीव द्रव्य, क्योंकि एक द्रव्य दूसरे द्रव्य का कर ही नहीं सकेगा, इसलिए तीन प्रकार के कार्यों में वह नहीं कर सकेगा, किंचित मात्र भी नहीं कर पाएगा। अज्ञानी अकेले ज्ञानी की बात क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ज्ञानी इस बात को अच्छी तरह से जानता है, और अज्ञानी को कदाचित इनका कर्ता कहते हैं अज्ञान भाव से। क्यों? क्योंकि उसकी मान्यता होने से। तो वास्तव में वह भी उनका कर्ता नहीं बनता है, अपने अज्ञान भाव का। बनारसदास जी का दोहा आता है ना, ज्ञान भाव ज्ञानी करे, अज्ञानी अज्ञान, और दरव कर्म पुद्गल करे, यो नहीं चे परवान। तो मैं अज्ञानी मैं करता हूँ, ऐसा अज्ञान भाव ही करता है वह भी, और इसलिए अज्ञानी को कर्ता कदाचित कह दिया उसकी मान्यता की वजह से, लेकिन वास्तव में वह भी परद्रव्य की पर्याय में न उत्पन्न होता है, न उस रूप से परिणमता है, न उसे ग्रहण करता है। यहाँ ये जो तीन प्रकार के कार्यों की चर्चा की, उत्पन्न होना, परिणमना और ग्रहण करना, ये तीन प्रकार के कार्य। थोड़ा जिन्हें जिज्ञासा हो वे जयचंद जी छाबड़ा का भावार्थ पढ़े तो ये तीन प्रकार के कार्य जिसे अमृतचंद्र आचार्य टीका में प्राप्य विकार निर्वर्त, इन तीन शब्दों से कहने वाले हैं। इन संदर्भ में थोड़ा पढ़े, थोड़ा सा मैं बौद्धिक होमवर्क देना चाहता हूं। बौद्धिक होमवर्क ये है, वो कहते हैं कि कर्ता के तीन प्रकार के कर्म होते हैं, तो क्या तीन ही प्रकार के कर्म कहे। तो जगत में जितने कर्म कर्म माने कार्य, जितने कार्य हो रहे हैं, उन सारे कार्यों को उन्होंने बस तीन में बांट दिया। उत्पन्न होना, परिणमना और ग्रहण करना। परिणमने को उन्हें परिवर्तन करने के रूप में लिया है। तो ये तीन कार्य। अब हम थोड़ा सा बौद्धिक होमवर्क ये करें कि तीन प्रकार के कर्म के कर्ता के, इसके अलावा भी और कोई कर्म होते हैं क्या, हो सकते हैं क्या? ये ये विचार करे और ढूंढे कि उत्पन्न करना, परिणमना, ग्रहण करना। लेकिन वो जब आप वो पढ़े, तीनों का स्वरूप जो कहा गया है, उस उस संदर्भ में विचार करते हुए, कर्ता के तीन प्रकार के कर्म कहे और उसमें ये घटित किया तो इसके अलावा कोई कर्म, कोई कार्य हो सकता है क्या? वो वो कैसा हो सकता है? और मैथ्स में जैसे आखिरी में आंसर शीट दी होती है, ऐसे ही आंसर शीट ये है कि तीन प्रकार के अलावा कोई और कर्म नहीं होता, इसलिए सारे कर्मों को उन्होंने या तीन प्रकारों में विभक्त किया है। तो हम सोचते सोचते यदि ख्याल में आ रहा है तो कहीं ना कहीं इनसे जुड़ते हुए वे हमारे ख्याल में आएँगे, आने चाहिए। तो उसके साथ जुड़ते हुए हम इसका विचार करें। टीका में अमृतचंद्र आचार्य ने बहुत अच्छी तरीके से दृष्टांत पूर्वक इनकी चर्चा की है, उसकी चर्चा अपन कल करेंगे। अभी इन तीन गाथाओं को हम गाथा पद्यानुवाद के साथ में सुनील जी से सुनते हैं। चौथी गाथा इससे थोड़ी सी हट करके है, इन्हीं से मिलती जुलती लेकिन हटके हैं थोड़ी सी, इसलिए उसको गौण किया है, वो अपन उसके बाद पश्चात लेंगे। बोलिए सुनील जी। एडमिट होने में दिक्कत आ रही।
ओके। अरे आवाज़। आवाज़ आ रही है भाई साहब? ओके। रवि परिणम दिन गिन्नदी उपज दिण पर दव जाए राणी जाणंतो विहु पोगल कम्मम अणेयविहम रवि परिणम दिण गिन्नदि उपज्ज दिण परदव जाए नाणी जानन्तो विभु सग परिणामम अणेयविहम रवि परिणम दिण गिन्नदि उपज्ज दिण परदव जाए नाणी जानन्तो विभु पोगल कम्म फल मणन्तम। परद्रव्य की पर्याय में उपजे ग्रहे ना परिणमे। बहुभांति पुद्गल कर्म को ज्ञानी पुरुष जाना करे। पर द्रव्य की पर्याय में उपजे ग्रहे ना परिणमे। बहुभांति निज परिणाम सब ज्ञानी पुरुष जाना करे। पर द्रव्य की पर्याय में उपजे ग्रहे ना परिणमे। उद्गल कर्म कानंत फल ज्ञानी पुरुष जाना करे। ज्ञानी पुरुष जाना करे।
ग्रहण कर सकते हैं। इसलिए इन सारे कर्तृत्व के भार से शून्य होकर के वह ज्ञानी पुरुष है। हमें भी यदि ज्ञानी बनना है तो हमारे चित्त में भी इनके करने धरने के जो विकल्प चलते हैं, उस विकल्प से पार होकर के, इस अज्ञानपना छोड़ करके हम भी ज्ञानी बने और कर्तापने से निर्भर हो, इसी मंगल भावना से आज की चर्चा अपन पूर्ण करते हैं।
निज निधि निज में बताई यह अनंत उपकार है। उसके लिए जिन वाणी माँ को वंदना शत बार है।
वंदना शत बार है, वंदना शत बार है। हे जिनवाणी भारती तो ही जपो दिन रैन, जो तेरी शरणा गहे सो पावे सुख चैन। जावाणी के ज्ञान ते सूझे लोकालोक, सोवाणी मस्तक नवो सदा देत हो ढोक, सदा देत हो ढोक।